अख्री दिन के एक्षिन के लिए जान दुनिया भर के बाजारों से मिले जुले संकेत लेकिन कल की शांदार रिकवरी और दिन की उचाईयों पर बंध होने के बाद बाजार आज फिर से मजबूत शुरुआत के संकेत देते वे क्या रही की रेंज क्या होगा ट्रेड कैसे करें मंतली एक्सपाइरी की तैयारी और आज है प्राइमरी मार्केट से सेकंडरी मार्केट में जोमेटो की शुरुआत तो बड़े एक्षिन वाला दिन स्वागत है आप सबका शेरबादा अलाई में नमसकार मैं हूँ अनिल और नमसकार मैं हूँ दिपांशु भंडारी और अनल जी रोज की तरह मार्केट अक्षिन पर तो आपसे करनी है चर्चा ओलिम्पिक्स भी हो रहे हैं शुरू और इतने सारे ट्रिगर्स आ रहे हैं पर कल गुरुपूर्नेमा से पहले सर मेरी और हमारी पूरी टीम की तरफ से और साथ हमारे वीवर फैमिली के तरफ से आपको गुरुपूर्नेमा की बहुत बहुत बदाई रोज जो आप हमें मार्केट्स के उतार चड़ाव के बारे में समझाते हैं और शिक्षा देते हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया भी सर अधीब धन्यवाद आपका और मैं भी आपसे बहुत कुछ सीखता हूं हमारे दश्कों से सीखता हूं उनका फीड़बेक जो मिलता है वह हमें बहतर इंसान बनाने में बहतर एनलिस्ट बनाने में मदद करता है आपसे काफी कुछ सीखता हूं कि अंग्रे जी किस तरह से ब उन सबको दिल से दन्यवाद गुरु कुरुनिमा के वक्त में इस खास मोके पर और तीन सबसे बड़े गुरु हैं जो मैं समझता हूं एक तो जिन्दगी जो सबसे ज़दा आपको सिखाती है दूसरा हम फोर्चुनेट हैं कि हम ऐसे प्रोफेशन में जह हर पल आपको दूसरा है जो गुरु है जिन्हों ने हमें आज इस लाइक बनाया कि आप और हम देखे बैठ कर शो करें तो इस खास मोके पर दिल से धन्यवाद हमारे सारे दर्श्कों का भी बहुत बहुत धन्यवाद और आपको भी गुरु पुरुनिमा की बहुत बहुत शुक्ताम ने बहुत बहुत शुक्रिया सर और रोज मजा आता है आपके साथ काम करके आपके साथ मार्केट के बारे में रोज कुछ ना कुछ नया तो सीखने को मिलता है तो आज की क्या सीखोगी उस पर भी करेंगे चर्चा और आज का पूरा सेटप भी सबंचना है सर बताएं आज की क्या कह रहे हैं आपको दुनिया पर के बादरों से सुच्ति के संकेत हैं अमेरी के बादरों में लेकिन रही हरी निशान के साथ क्लोजिंग लगातार तीसरे दिन दाओ उपर बंद होता हूँ नजर आया तो यह एक अच्छा संकेत है नेस्डेक में भी तेजी रही और अज बड़ा दिन है उतना ही कल भी बड़ा दिन है आई फोर ईटी टीस ऐफर आई और आई से बेंक दोनों शनीवार को कल पूरे एक्शन में अपने रिज़़स पेश करेंगे है लेकिन सबसे बड़ा एक्शन आज का जो है वह है जो मेटों की लिस्टिंग आज एक नही तरह की अपनी तरह की यूनिक कंप्टी इंदुस्तान में बादरों में लिस्ट होने जा रही है और इस लिस्टिंग के साथ बहुत कुछ एक्षिन दुनिया वर के बादरों में भी हुआ है प्रैमरी मार्कट को लेकर वह भी हम आपके सामने रखेंगे कि कोरिया में क्या कु कि गई है उसे फिर से देखा जाए या नहीं और अगर सुप्रीम कौड इस मामले को मान लेता है और के लिए केस री ओपन करता है तो यह भारती एटल और साथी आइडिया के लिए बहुत बड़ा पोजिटिव होगा इन दो शेरों पर विशेश तोर पर आज आपको रखी है बिल्कुल सर तो इतने सारे ट्रिगर से समझ में नहीं आ रहा कि कहां से करें शुरुआत पर अब तो सर हम मंतली एक्सपाइरी के तरफ भी मूव करते हुए देख रहे हैं तो एक बार जो कल आक्शन हुआ रिकावर होकर भारतिय बाजार दिन की उचाई पर बंद हुए दस पंदरा आठ सो के ऊपर की क्लोजिंग विली कैसे देखे इस सेट अप को और अब मंतली एक्सपाइरी के लिए क्ले द्यान में रखना है सब्सक्राइब करें कि एक दो दिनों की गिरावट में बात परेशान हो जाए और वापस तकर 55960 की तरफ बढ़ भी जाए तो भ पूदने लगें कि अरे वाँ अरे वाँ तो मतलब शांत रहें संयमित रहें मतलब इमोशन को काबू में रखें कि नहीं बहुत खुशी नहीं विरक्त भाव से जिसे कहते हैं कि आराम से ठीक है जो चल रहा है देखो एंजोय करो वेसा वाला मामला है क्योंकि अभी जो संक और जब वह करने तो इसका formula simple है जो हम कई बार discuss कर चुके है इस ग्यान में नहीं कुछी भी नहीं है लेकिन वक्त वक्त पर वह कहता है कि अपने ग्यान को review कर लेना चाहिए ताकि आपको पता रहे कि क्या है क्या नहीं है तो अब इसमें यही simple है उपर की range में आपको बेचना जैसे आप 15,850-15,900 के ऊपर निकल कर ट्रेड करना शुरू करते हैं आपको पता है यह sale zone आता हुआ दिखा है और जैसे आप 15,700 के नीचे आकर ट्रेड करना शुरू करते हैं आपको पता है कि यह buy zone है तो definitely इस range में उपरी स्थरों पर आपको profit booking भी करनी है थोड़ी वापस है उतना ही करना मुश्किल भी है तो ऐसे में अगर कर पाएं तो ठीक नहीं कर पाएं तो एक ही चीज ध्यान में रखे कि जब तक 15,575 के नीचे बंद नहीं हो तब तक ट्रेंड ऊपर का ही है और जब तक ऊपर का ट्रेंड है तो घिरावट में आपको खरीदारी करनी है ज बाकी 15-20% ट्रेडर में से 10% ऐसे होंगे जो दोनों तरफ कर ट्रेंड करना जानते हैं और 5-10% काफी कुछ आशुमादान साब के भी फॉलवर जिन्हें शोर्ट करने में ही मजाता है तो वह अलग तरीकी के हो गए तो ऐसे में अगर आप दोनों तरफ कर ट्रेंड करना जा तरदीप रेंजबाउंट ट्रेड है अब हाँ अब यह रेंजबाउंट ट्रेड में एक बात कई बार आती है इसे बाहर निकलेंगे कब और किस तरफ है ना तो हर बार आपको यह चक्र देगा कभी ऐसा लगए कि उपर की तरफ निकलने वाले कभी लेगे नीचे की तरफ इस चक्र में ही मत पड़िए कि कब निकलेंगे किस तरफ निकलेंगे कब निकलने का जवाब आ सकता है निकलने के लिए सबसे बढ़िया वक्त इस रेंज से बाहर निकलने के लिए सबसे बढ़िया वक्त है अगला हफता मंथली एक्सपाईर यह डेटा भरपूर है आपने सब कुछ हो गया अब आपको किसी भी एक तरफ जाना है तो मैं उम्मीद करता हूं यह वेरी उमीद है भरोसा नहीं है उम्मीद है यह अगले हफ़ते आपको एक अगले गुरुवार के पहले पले हम इस रेंज को तोड़ देंगे या तो 15,500 के नीचे जाकर बंद हो जाएंगे तो पता चलेगा कि अब हमें थोड़ा और नीचे जाना है या 16,000 के पार निकल कर टिक जाएंगे और उपर चले जाएंगे तो यह भी क्लियर हो जाएंगे आप देखें मुझे पूछें तो 60-65% चांस यह है हम इस रेंज को ऊपर की तरफ तोड़ेंगे अभी तक जो डेटा दिख रहे है एक लाइफ टाइम हाई के आसपास भी बाजार इतने हलके और यही वज़े कि एक या दो दिन के करेक्शन में बाजार फिर से इतने हलके हो बेकार दो दिन का करेक्शन आता है उसमें बाजार बहुत हलके हो जाते हैं और इस वज़े से रेंज तोड़ते नहीं है और लाइफ टाइम हाई पर भी थोड़े बहुत केश मार्केट के स्टोक चोड़ दो तो यूफोरिया है नहीं इसलिए ज्यादा संभावना है कि बा बाजार दीप मुझे लगता है बहुत वेल बैलेंस पर्फेक्ट पोजिशन है आपको धंग से ट्रेड करना आना चाहिए सिंपल और कुछ भी नहीं जी दिए बिलकुल सर तो दोनों तरफ का अगर आप ट्रेड कर रहे हैं और अलजी तो रोज आपको लेवल्स बताते हैं अगर उनको रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो बढ़िया बाजार है कल भी बताया था 830, 835, 850 तक की एक रेजिस्टेंस जोन आ सकती है और बिलकुल वहीं पर बाजार आकर कल रुखते हुए दिखे तो चलिए सर फिर आज की रेंज भी समझ नहीं आज के लेवल्स पर भी नजर है और थोड़ी दिर में जो जो मैटो की लिस्टिंग होने वाली है उस पर भी आपकी राय जाननी ह है पहले आज का सेट अप समझा दे सब्सक्राइब करें मुझे तो ठीक लग रहे हैं मुझे कोई समस्या दिखते हैं तो मेरे लिए तो पॉजिटिव है हरे निशान में बंद वहाना बस काफी है तो अमेरिका लाल में नहीं काफी है और मैं खाल से डाव फूचर भी लास् तो थोड़ा सा में ध्यान रखना पड़ेगा कि ब्रोडर मार्केट में स्टेंथ थोड़ी सी कम हुई है खराब नहीं हुए बस उतने ही ध्यान रखने वाली बात है तो यह तो हो गया आपका अमेरिका का हाल तो ग्लोबल संक्यत में ने पॉजिटिव ले लिए कच्छा त यह भी ज्यादा टीका नहीं नीचे एकदम से मौका मिलते ही तूरंट ही उपर आई गया तो ऐसा लगा ता 69-68 की रेंज में तो बढ़िया है लेकिन 74 आने में भी वक्त नहीं लगा इसका मतलब साफ कच्छा तेल भी दिखा रहा है तो थोड़ी भी गिरावट आएगी कभ अब हर हफते एकोनोमी बदलती नहीं है हर रफते व्यूज मार्केट बदलते हैं जैसा मार्केट का व्यू है एकोनोमी के आँखरे खराब आए तो मान लिजए थोड़ा लंबा चलेगा मामला इंटरसेट थोड़ी नीचे रहेगी वह समझ कर थोड़ी तेजी कर लिज़ यह सिंपल है, ग्लोबल संकेत पोजिट्व, एफआइस के संकेत पोजिट्व है थोड़ा बने सोच रहता है न्यूटरल रखने का फेसलाग किया है जो मैं आगे विस्तार से बताऊंगा, सेंटिमेंट और ट्रेंड दोनों पोजिट्व है और बाकी तो और कुछ है नहीं ह जब दो दिन जोड से गिरे भी बाजार तुमने का शांती रखिए, ड़िये मन, सेंटिमेंट खराब मत किजिए और जिन लोगों ने सेंटिमेंट अपना ठीक रखा और जिन लोगों ने बार बार रहना वो 700-800 पॉइंट डाउ नीचे देखकर स्ट्रेस नहीं लिया, उनके पर आज भी स्माइल है, उन्हें कोई तकलीव ने ना तो उनके पैसे गहें और नहीं उनके ब्लेड प्रेशर बढ़ी है, तो आप आराम से शांती से सेंटिमेंट अच्छा मजबूत बनाए रखें, जब खराब होगा तब आपको कहा जाएगा, जब मुँ फुला लीजे, अब अपनी पोजिशन कम कर लीजे, अब निकलने के बारे में सोचे, अभी वक्त है, जब आयेगा तब बताये जाएगा, जी जी, जी, बिल्कुल सर, तो उसका भी इतजार रहेगा, पर आपने ये तो हर बार ही कहा है, कि जब तक सेंटिमेंट ट्रेंड पॉजिटिव है, आपको परिशानी की ज़रुवत नहीं है, आज भी सारे संकेत पॉजिटिव हैं, सिर्फ एक वाइदा कारोबार की संकेत न्यूट्रल है, बताएं सर, फिर कौन से लेवल्स पर है आपकी नजर आज? 15,750 आज का दिन का स्ट्रोंग सपोर्ट जोन है, पहला सपोर्ट जोन यही है, आसानी से नहीं टूटने वाला है, फिर भी बड़ी रेंज हफ्ते का आखरी दिन है, तो 15,675 से 15,735 से स्ट्रोंग बाय जोन है, इस रेंज में निफ्टे आये तो जरूर खरीदना चाहिए, उपरी रेंज 15,850 से 15,880 है, यहां पर थोड़ा हम रुकेंगे जाकर इसको पार करके तो 15,950 स्ट्रोंग सेल जोन है, यहां पर आपको प्रॉफित बुकिंग भी करनी चाहिए और शॉर्ट भी करना चाहिए, दोनों ही रेंज में उपर में शॉर्ट करने की राह है, आग इस रेंज में भी खरिदारी कर सकते हैं और इसके नीचे 33,934 है, मुझे नहीं लगता है कि वहां तक जाएंगे, हाला कि बैंक निफ्टी उतना मजबूत है नि जितना मैं देखना चाहता हूं, तो बैंक निफ्टी की मजबूती होगी नहीं होगी यह सोमवार को पता चले रिजल के बाद शनिवार को जो रिजल ताई यानि की कल तो सोमवार को समझ में आएगा कि बैंक निफ्टी वाके में जो अंडर पर्फॉमंस है जो थोड़ी मुझे कम मजबूती दिख रही है वह वाके में टककर दे सकता है वापस से निफ्टी को और फिर से मजबूत हो स अब आई चोतिस आट सो पचेतर चोतिस नो सो पचेतर ये कली की रहेंज है लेकिन कल और आज में चुकि दीप हरोज हम एनलिसिस करते हैं डेटा देते हैं कुछ ने कुछ बदलाव होना चाहिए नहीं तो आप बहुर हो जाएंगे आप बोलेंगे सर ये तो क्या है वही कल व बाकी रेंज वही वाली एकल वाली चोतिस नो सो पैंतिस जाट और ऊपर की रेंज वह तो सेम ही रखे उसमें बदलाव करने की जरूद भी नहीं समझी पैंतिस जार पचेतर पैंतिस दो सो पचार स्ट्रॉंग सेल जोने इस पर आपको रखनी है नजर यह है आपके लिए दीप निफ्टी और बैंक निफ्टी पर बड़े जोन जिस पर आप फोकस करें जी बिलकुल सर और कल हमने देखा था कि बड़े जोन पर बाजार ने एक अटेंप्ट करी थे और बिलकुल आल्मोस उसी लेवल के आसपास आकर आपने मुनाफ़व असुली भी देखिए बत निफ्टी की तरफ जाने का प्रयास निफ्टी का हो सकता है ऐसले में 15,675 से लेके 15,925 इस बड़ी रेंज पर करना है आपको फोकस निफ्टी पर 15,924 का आपको अब तक का हाईयस लेवल मिला है क्लोजिंग बैसिस पर 15 जुलाई को 15 जुलाई को हाईयस लेवल पर बंद ह 15,924 और 16 जुलाई को 15,923 मतलब जाने कि 15,925 जाने की रेंज यहां पर आप प्रॉफिट बुक भी कर लिए चाहे तो शोर्ड भी करिए कोई दिक्कत वाली बात है नहीं यह आपके लिए रेंज होगी दिन की निफ्टी पर अब आईये बैंक निफ्टी अब आईये कुछ और डेटा में आपको बताने की तरफ से इंडेक्स लोंग परसेंट से बढ़कर 27% हुई है थोड़ी बढ़िये और उम्मीद ही थी कल दिप अपने बात कर रहे थे साड़ अधाई बज़े कि आज एफाइस की तरफ से थोड़ा तो शॉर्ट कविंग होगा थोड़ी लॉंग पोजिशन बनेगी वह होता हुआ दिखा है तो 52% से 57% के आस पास पहुंचे और यहीं प सब्च्ब कलाकरू की थियें थीग, लेकिन इसके सामने 1496 करोड के इंडेक के फीचर की खरीदारी कीये और 1100 करोड की खरीदारी का आंख़्डा किसी भी लात से बढ़ा कआ जाएग और इसके ने यारा सो क्रोड के इंडेक्स फूचर्स भी खरीदे हैं लेकिन वहाँ पर ओपन इंटर्स गटा है तो इंडेक्स फूचर्स में जबर्दस शॉर्ट कवरिंग होती है और शॉर्ट कवरिंग का रीजन आपको पता है यह दो है एक दो दिनों में पीछे अमेरिका बढ़ गया अच्छा खासा तो जितना गिरा था उतनी भरपाई कर लिए दूसरा कल वायदा कारोबार की हफ्ते की एकस्पायरी भी थी और इस हफ्ते की एकस्पायरी के लियाद से यहाँ पर थोड़ी खरीदारी आना तही तो इन दोनों के चलते जो डेटा है वो निकल कर मजबूत आ अब साइस तो है तो इसलिए फिर मुझे मानना पड़ा कि आज के लिए इन डेटा को पॉजिटिव मान के चले लेकिन बहुत पॉजिटिव इस हिसाब से नहीं हूं कि आज पॉजिटिव दिख रहे हैं डेटा इसका मतलब रोज पॉजिटिव या आज भी वापस जो कि फर्ण को भी लगा कि जिस तर से थोड़ी क्लोजिंग नीचे की होती वी दिखिए दो दिन पहले उसको देखते वे शायद हो सकता है बाजार खराब हो जाए लेकिन वैसा हुआ नहीं ग्लोबल मार्केट भी रिबाउंड कर गया तो यह है दीप आपके लिए एफाइस क जलके ही है यह अच्छा संकेत है जी दीप बिलकुल सर तो चलिए थोड़ी एफाइस की पोजिशन बढ़ी है शौट कवरिंग भी हुए है बट संकेत अच्छे ही है पीसी आर भी ठीक दिख रहा है सर और विक्स तो कल 10 परसेंट गिरा है वहां से क्या समझें इसे देखेंगे तो पूट कोल रेशियो बहुत बढ़के आया अधीब देखेंगे पॉइंट थीशिक्स बढ़ना कम नहीं होता ओर सोल लेवल पर तो था ही पॉइंट वर इसलिए कलका के बहुत ही ज्यादा ओर सोल है और जहां खुले वहीं खरीदिये यहां से भी पहली और आखरी बार नहीं हुआ है कई बार हुआ है आगे भी होगा 0.8 पूट कोल रेशियो में आपको शॉर्ट कवरिंग करनी ही पड़ेगी कहां जाएंगे और डे हाइपर बंद होना इस बात की और इंडिकेशन देता ही है कि किस तरी की शॉर्ट कवरिंग हुई अब तो आगया 1.18 बहुत बढ़िया ऐसे 0.81 को देखेंगे तो लगेगा बहुत बढ़िया लेकिन उसको देखके नहीं डिसाइड करना है वो तो ओर सॉल्ट था अभी भी पूट कोल रेशियो बैलेंस है कमफर्टेबल है लाइट है कोई चिंता की बात नहीं कि मतलब जिससे है है वी नहीं है और यह इसके लिए अच्छा संकेत है इंडेक्स विक्स काफी तेजी से गटा है दीब 10 बारा के निचे बड़े समय बाद आया तो विक्स बड़ा कमफर्ट दे रहा है कि बाजार में वोलेटिलिटी कम रहेगी अभी विक्स से तो यह संकेत आ रहा है लेक होगा क्लोजिंग बेसिस पर अलग होगा 15700 इंट्राडे स्टोप्रोस क्लोजिंग बेसिस पर 15625 के नीचे बंद हो तो थोड़ी सावधानी रखिए 15575 की जो क्लोजिंग की मैं बार बार बात करता हूं वो अलग है वो ट्रेंड में बदलाव के लिए यह आपके लिए ट् 15500 इंट्र अभी यह 15625 कहां से आ गया तो दोनों में फर्क है वो मैंने आपको समझा लिया तो यह ट्रेडिंग के लिया से आजकल के लिया से 15625 अब आईए बैंक निफ्टी एक इस्टोप्रोस 34350 इंट्राडे भी और क्लोजिंग इसके नीचे जाए तो फिर थैंक यू अब लगा सकते हैं 15925 के आसपास जो लाइफ हाई बनी उसके उपर भी लगा सकते हैं मैं 16000 का इसलिए दे रहा हूं ताकि इंट्राडे में आपका स्टोप्रोस ट्रिगर हो ही ना हो ठीक है ना और क्लोजिंग बैसिस पर 15924 की अब तक के बैस क्लोजिंग मेली है उसके उ 16000 है आप 16000 पर जाके कटिएगा अगर हो जाए तो नहीं तो कोई बात नहीं 15925 बुकिश स्टॉप लोस है आपके लिए क्लोजिंग बैसिस पर यह आपके लिए स्टॉप लोस हो जया डिफ्टी पर और बैंक डिफ्टी पर आप आईए शोट साइट पर एक ही स्टॉप ल कि अगरे सर तो मौजूदा पॉजिशन सा आपके सामने तयार है किस लेवल्स पर रखना है ध्यान यहां से अब लेते हैं संकेत नई पोजिशन के बताए सर नई पोजिशन साज कैसे बनाए खरीदे निफ्टी 15,735 बाइज यहां पर खरीदिये इस रेंज में खरीदिये आपको कितना खरीदाना उस हिसाफ से आप एंटर किए एक लोट खरीदना है तो फिर उस हिसाफ से थीन लोट खरीदना है तो 15 790 बाइज 15 750 बाइज 5 735 बाइज तीन हो जगर खरीद एज तो को खरीद च्रण को फट्र निफ्टी यह सारे टार्जिशन से इस जिसके लिए निफ्टी में करनी है खरीदाली जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं 15,850 के उपर से मन बनाना शुरू करें बेचना शुरू करें 15,880 से 15,850 के उपर देखें कि टिकता है कि नहीं टिकता है टिक सकता है 880,950 यह रेंज पर्फेक्ट शॉर्ट किसी के इंविटेशन का इंतजार ने करें कि कोई आके मुझे बोलेगा कि बेचिये आपको खुद अपना मन बनाकर decision लेकर बेच देना इस रेंज में ज्यादा बेचन 15,850 पहला टार्गेट है 820 दूसरा टार्गेट है 15,790 इतना तो मिली जाएगा बाद में रिव्यू करेंगे क्या है क्या है क्या नी तो यह है आपके लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी पर खरीदारी और बिक्वाली के राए आज दोनों ही ट्रेड रेंज वाले हैं अ अगर आपको एक ही लोट खरीदना है तो 34,425 पर खरीदिये तो 350,425 पर खरीदिये तो उस तरीके से आप मन मनाईए आपको कहां खरीदना है यह रेंज खरीदारी करने के है strict stop loss होना चाहिए 34,300 पर यह लगाईए ही लगाईए अगर यह ट्रिगर हो जाने जीजे उसके ब बहुत दूर है वो 33,934,000 के पहले कहीं द्हंका सपोर्ट है नहीं तो फिर आप 400 पॉइंट के रिस्क कभी नहीं रखेंगे 400-500 पॉइंट के रिस्क में ज्यादा हो जाती है इसलिए strict stop loss के साथ आपको खरीदना है 34,675, 875, 975 और 35,000 यह सारे टार्गेट है जिनके लिए आपको करनी है बैंक डिट्री में खरीदारी एग्रेसिव टेलर्स जो लोग शॉट करना चाहते हैं जरूर करें दिल खोल करें 34,875 से 35,000 कल भी आपको 34,935 की रेंज में शॉट करने की राय दी थी वहीं पर टॉब बनाया दिन के दिन पैसे बन गए आज भी अगर उस रे टार्गेट जो बनेगा वो 34,750, 34,675, 575 और 34,425 यह सारे टार्गेट है जिनके लिए बैंक डिट्री में करनी है दीप आपको बीकवाली जी बिलकुल सर तो क्लियर लेवल्स निकल कर आ रहे हैं कल भी हमने देखा उपरी सरों पर बिकवाली थी और निचले सरों से तो कल अच्छी राली रही आज भी लेवल्स बासा रिस्पेक्ट करते हुए दिख रहा है अच्छा सर बैन लिस्ट के मैं आपको अपडेट दे दू NMDC बैन से बाहर आ गया है ये आपके लिए अच्छी ख़बर है पर बैन में बने हुए है नालको, कैडला, इंडिया बुल्स, संटीबी और कैनरा बैंक जो कल लग रहा था कि PNB और सेल बैन में आ सकते हैं ऐसा नहीं हुआ डेटा तो फंड्स का आपने समझा दिया सर कोई इंपॉर्टन लेवल्स वाइदा कारुबार के लिया से 15,800 एक ही 15,800 मेक और ब्रेक लेवल है क्योंकि 15,800 मतलब आप 25 पोइंट गिर जाए तो डरिये मत तब भी आप पोजिटिव है 15,800 से ही आपको कमजोरी गिननी है क्यो 15,800 के पुट पर 26 लाग शेयर है और कॉल्स में 33 लाग शेयर है तो यह लेवल ऐसा है और कॉल राइटर्स थोड़े ज्यादा है जबकि 15,800 के ऊपर आप बंद हुए और थोड़ा भी तो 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 कॉल राइटर्स थोड़े से बैक फूट पर आएंगे तो 15,800 के नीचे नही मामला मंतली से एकस्पाइरी में जा रहे हैं और 35,000 के लेवल पर बैंक रिफ्टी में पुट और कॉल दोनों में ऑपन इंटर्स हाइस एक ही स्ट्रेक राइज पर है 35,000 पर उसमें भी कॉल राइटर्स लगबग दुगूने है तो 35,000 पार नहीं होगा आसानी से जल्दब और दूसरे क्या मालो है HDFC बैंक के रिजल्स के बाद आपको थोड़ा और दमदार रिजल्स चाहिए ही चाहिए तो आईसे इसे बैंक के ओपर पूरा दारोमदार है कि वो पर सॉमवार को आपको 35,000 के पार ले जा पाता है या नहीं तो आज तो संभाना मुझे नहीं क्लियर है सर तो पूरा सेट अप आपके लिए दिंगत जयों के नतीजे आने वाला है रिलाइंस पर नजर है कल ICICI Bank और ITC की नतीजे है तो चलिए बाजार का अक्शन होने वाला है भरपूरा अब आते हैं सर स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन पर और Zomato की लिस्टिंग की बा मिधानी यानि के मिष्र धातु निगम लिमिटेड सरकारी कंपनी मेटल स्पेस की यहां पर खरिदारी करने के रहा है मेटल शेयर फिर से अक्शन मेशचन मेशां पर दिख रहे हैं वी कमशिया फिर से स्टॉक चाहिए लिए का पर अटेजोगन मेटल स्टॉक स्टॉक्स इक्शन बढ़ता हूँ नजर आए यह तो उसलिया से यहां पर अपस अपसा गल पर अपस अपस बाकी और अधार को ते तो मुझे लगता है यहां से एक्षिन दिखा सकता है एक चोटा स्टोप लगाए तीन चार रुपे की रिस्क रखनी है ज्यादा नहीं और यहां पर उपर की तरफ 210 एक चोटा टार्गेट चाहें तो 200 का रख लें लेकिन जरूर्ट नहीं 210-220 दो टार्गेट के लिए आपके रें खरीदारी मिश्रधातु निगम में यह स्टोक ऑफ दडे के तोर पर आज की Zomato क्या करना चाहिए सर इशू को तो बड़िया रिस्पॉंस मिला था लिस्टिंग पर क्या स्टार्ट जी हो कि अपनी तरह का नया बिज्जिस है और इकलोता बिज्जिस है और बड़ा भी है जहां पर इंट्रेस्ट है वो बड़े निवेश्कों का जबर्दस रह पहली बार हम इस तरह की बड़ी साइज की लोस मेंग पर के स्टार्ट आप को लिस्ट होते हुए देख रहे है तो यह आपने आप में एक स्पॉरियंस है अब तक जो बड़े हैं कि अभिन कहीं इस टौक को लिया कर इंट्रेस्ट जबर्दस है और उसलियाज से से मैं उमी बेचने की जल्दबाजी ना करें, क्योंकि वैसे आपको एक एक लोटी मिला तो आप भी क्या कर लेंगे, पहली बात तो यह है कि अगर आपको जो लिस्टिंग का अंदाजा है मेरा, मेरा यह सोचना है लिस्टिंग होगी 100-110 रुपे की रेंज में, 76 रुपे की इश्यू प् अगर अलोट्मेंट मिला तो आपको रखना है, सिंपल सी चीज है आपको यह छोड़ना नहीं है, पहली बात यह दूसरी बात, अब बड़ा सवाल जो है जो आम तो पर आता है कि हमें तो मिला ही हम क्या करें, मेरा यह समझ जा है कि लिस्टिंग पर भी आप खरीज सकते हैं और अगर लिस्टिंग 90 रुपे के आज पास हो इसके नीचे मिला है अब 100 रुपे के नीचे से आपके लिए खरीदने का मौका दे सकता है, 90 रुपे के आज पास में कमफर्टेबल हूं, जहां पर अगर आता है तो यहां पर आप खरीदारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली अगर आपको अलॉटमेंट मिला है तो आप इसको अपने डीमेट अकॉन में छोड़ जिए हडबरी मत करिए, जल्दी बाजी मत करिए, बेशनी की कुछ कोशिश मत करिए, आगया थैंक यू वरी मेच, नसीब है आपको मिला है, पहली हो गया, दूसरी चीज जिनको नहीं म मुझे लगता है कि लिस्टिंग होने के बाद भी स्टॉक में एक्शन भरपूर रहेगा और यहां से भी मजबूत हो सकता है, तो आज जोमेटो आपको पोजिटिव साइट पर सर्प्राइज कर सकता है, फिर से बोल्डाओं दीप इस सेंटेंस को ध्यान से सुन लिजेगा जोमेटो आपको पोजिटिव साइट पर सर्प्राइज कर सकता है, इसलिए अगर सो रुपे के नीचे जहां भी आपको मुका मिले वहां खरीदारी करने का मुका भी देखिए, नब्य रुपे के आसपास आता है, बहुत बढ़िया और बाकी सो से 110 के आसपास की लिस्टिं की आते वे देखेंगे, यह मेरा अंदाजा है, जो मैं फंड्स की डिमांड को देखकर अंदाजा लगा रहा हूँ, और उसलिए से जोमेटो सुपर हिट रहेगा, बिल्कुल तो सुपर हिट रह सकता है, IPO, अगर आपको मिला है अलोकेशन और लिस्टिंग गेंस नहीं चाह हैं, जहों नतीजों के दम पर रियाक्शन दिखाने वाले हैं और खबरों के दम पर भी आक्शन रहेगा, वरुन दिवानशी, मांसी और साथी आशीश के साथ जुड़ लेते हैं, वरुन गुड मॉनिंग करते हैं आप से शुरुआत, बताएं आज के ट्रिगर्स और जिनके नतीज़ा आने वाले हैं, ABB, Power, Menon, Bearing, Phenotex, Chemicals, Panacea, BioTech के तमाम वो कमनीज है, जिनके नतीज़ा आएंगे, SBI, Cards, इसके भी नतीज़ा आएंगे, तो यहाँ पर आपके नज़र होनी चीए, सुमेटर की लिस्टिंग के तो आप बात कर री चुके, इसके अलावा है, Tech Mahinda और Angel Broking, तो यहाँ पर adjustment देखने मिलेगा, Tech Mahinda में 30 रुपे प्रतिशेर का dividend है, और Angel Broking में 5 रुपे प्रतिशेर के dividend है, तो उसका adjustment आज होने वाला है, ICICL उमबाट, नतीज़ा थोड़े कमजोर है, यहाँ पर, gross return premiums जो है, वो तो 12% बड़े हैं, कमनी का मुनाफ़ मुनाफ़ा दरसल 61% घटा है, और COVID का impact जो है, इस कमनी के profit में देखने मिला है, इस कमनी के underwriting losses जो है, वो करीब करीब 510 कोड के आसपास रहे है, COVID के चलते, तो उसका impact इस कमनी के नतीज़ों पर देखने मिला है, जहाँ पर मुनाफ़ा 61% की रहा है, net premium जो है, हाला कि उसमे करीब 12% के आसपास का उचाल देखा गया है. 35.05% पर पहुचते हुए दिखे हैं, 3.09% से बढ़कर, इसके साथी जो provisions हैं, उसमें 70% तकी बड़त YY basis पर होते हुए दिखे है, साथी जो मुनाफ़ा है, वो 87% तक कम होता हुआ दिखा है, और साथी जो ब्याद से आए, उसमें 8% के गिरावट आपको इस बार आते 25.05% के आसपास और कामकाजी मुनाफ़ा इस बार 134 करोर पर आता हुआ दिखे है, लेकिन एहम होगा जो बायबैक के प्रसाफ को मंजूरी मिलती है, उस पर नज़र रखना, 65 करोर के बाईबैक के प्रसाफ को मंजूरी मिल चुकी है, जो फ्लो प्रास सःही कीए है, वो 1260 रुपीस प्रती शेयर पर है, जो कि कल के क्लोजिंग से प्रीमियम पर है, और मैं आपको ये भी बता दो कि ये open market से purchase होता हुआ दिखेगा tender buyback नहीं है तो इस पर आपको ध्यान रखना है और साथ इनका जो मुनाफ़ा है उसमें लगपक 38% तक की गिरावट इस पर आते हुए दिखेए कमजोर नतीजे अग्रोटेक फूद से भी आते हुए दिखेए बिल्कुल तो ये हैं आपके लिए कुछ नतीजे और कुछ और नतीजों पर बस कुछी देर में वरिंदर बंसल के साथ result x-ray पर भी हम बात करेंगे पर आई कुछ खबरों पर भी focus करते हैं मांसी गुड मॉनिंग बताएं कौन से खबरे हैं आपके पास गुड मॉनिंग दिपांशू महिंद्रा लाइफ 28 जुलाई को नतीजों के साथ बोनुर शेयर रेशू करने पर एक बोर्ड बेठ करने जा रहा है क्योंकि BPCL में FDIL 100% करने की केबिनेट से मंजूरी मिलती हुए दिखी है सरकारी तेल कंपनियों में मौजदा FDIL 49% है BPCL की बिक्री में सहायता के लिए PSU रिफाइनरी में 100% FDI को मंजूरी दे दी गई है और सरकार की BPCL में 52.98% हिस्यदारी है Indescent Bank 24 जुलाई को पूंजी जुटाने को लेकर एक बोर्ड बैठक कंपनी करने जारी है दरसल 23 जुलाई को ये बोर्ड बैठक होने जारी थी जो की re-schedule होकर अब 24 जुलाई तक गई है Magma FinCorp कंपनी का नाम बदल कर पूनावाला FinCorp Limited 22 जुलाई यानि कल से होता हुआ दिखा है Alcargo Logistics 6 अगस्त को Voluntary Delisting पर एक बोर्ड बैठक करेगा जिसके चलते Alcargo Logistics पर भी फोकुस होना चाहिए बिलकुल तो नज़र रखेंगे इन सभी काउंटर्स पर पर कुछ और खबरे वरुन के पास भी है वरुन बताईए इसमें सबसे पहले तो Orient Cement है जिसमें 19 जुलाई को HDFC Mutual Fund ने 43.28 लाक शेस बेचे हैं हिस्सेदारी जो है 7.27 परसें से घट कर अब 5.15 परसें रहे चुकी है पार ग्रेट यहां पे रेकॉर्ड डेट है 1 इस्टो 3 बोनस शेर की रेकॉर्ड डेट जो है वो 30 जुलाई की तै की गई है और सबसे आखरी में PSP Project इस कामणी को ओरडर मिला है करीब 82.8 क्रोज का ओरडर जो है वो इस कामणी को मिला है तो उसके चलते यह कॉम्टर भी आज आक्शन में रहने वादा है ओके तो यह हैं आपके लिए कुछ और खबरे भी और विन के दम पर भी PSP Projects आक्शन में रहेगा आए आपको बता देते हैं फिर आज ब्रोकरजिस का क्या कहना है F.I.R. में गुड मॉर्निंग आशिश बताइए किधर है आज ब्रोकरजिस का फोकस पूरी दिरिके से नतीजों पर है H.O.L. देखे नतीजों के बाद UBS की रिपोर्ट आई है खरीदारी के राय को बरकरार रखा 2850 रुपे के लक्ष के लिए कि GS के कंजुमर का जो इन्होंने अधिकरेंट किया था इसका सिनर्जिस्टिक बेनिफिट इस साल के अन तक देखने को मिलेगा सिटी भी पूलिश है खरीदारी के राय को बरकरार रखा है 2710 के लक्ष के लिए Goldman Sachs ने न्यूट्रल की रिटिंग दिए 2180 रुपे के लक्ष के लिए और सिरे से लिए खरीदारी के राय को बरकरार रखा है 2850 रुपे के लक्ष के लिए अल्टर टेक कहाँ पर नतीजे काफी शांदार देखने को मिले सिरे से की रिपोर्ट आई है आउट पर्फॉर्म के रिटिंग को बरकरार रखा है 8000 रुपे के लिए इमानरे की प्रोफिटाबलिटी के लिहाद से अगर आप देखे तो अब तक का सबसे बेस्ट पॉर्टर देखने को मिला है और गोल्मेंट साइज देखे एबी बुलेशन खरीदारी के राय को बरकरार रखे 8550 रुपे के लक्ष के लिए जो भी जेपी मौगन जो है नूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखे है 6890 के लक्ष के लिए इमानरे के साल के दूसरे भाग में कंपने को बड़ा प्राइस हाइक करना पड़ेगा तबी नतीजे जानदार देखने को मिलेगे मेकवाईली ने अल्ट्राटक की रेटिंग जो है उसे बरकरार रखे आउट को फ़र्म पर और 8542 रुपे का लक्ष दिया है आई से लोमाड है पर CLC की रेपोर्ट आई आउट को बरकरार रखे है 1600 रुपे के लक्ष के लिए दिग्री यानि रेटिंग को अपडेट कर दिया है 1230 रुपे का लक्ष दिया है 1150 कल की क्लोजिंग है मांडर की स्विच केर सेग्मेंट में अगर आप देखे तो इनकी प्राइसें काफी बढ़िया देखने को बली इसके चलते है मार्जिंस अनुमान से बहतर है और क्योंकि रियल स्टेट में भी रिकाबरी हो रही है तो इसका भी एक बड़ा बेनिफिट आगे जा कर देखने को मिलेगा बजाज ओटों यहां पर सेटी के रिपोट आई बेक्वाली के राय को बरकरार रखा है तीन हजार रुपे के लक्ष के लिए मानटर की कॉस्ट प्रेशर जो है इस पर साफ नजर आया मार्जिंस पर मॉगें स्टाली ने देखे ओवर्वीट की रेटिंग को बरकरार रखा है 4550 रुपे के लक्ष के लिए नौमिरा खरीदारी के राय दे रहे है 4668 के लक्ष के लिए और मेक्वाइडी नी नूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है 4053 रुपे के लक्ष के लिए अलगी यह कहरे हैं कि export volumes में अगर आप देखे तो continuous growth देखने कुल रही है कुछ stocks है जहां पर आपको focus रखाए है तो यह है stocks जहां पर ब्रोकरेज रिपोर्ट के दम पर आज आज आपको कुछ नग कुछ बाद action होता वा नजद आएगा आएगा। आएए बढ़ते आगे और वक्त है वरिंदर रिजल्ट एक्सरे का। नतियों का सीजन पूरे जोरों पर चलता हुआ दिख रहा है और धेर सारे रिजल्स आ रहे हैं दिगजों के भी और साथी मिट केप और स्मॉल केप कमश्यों के भी वरिंदर स्वागत है गुड मॉनिंग करते हैं शुरात सबसे पहले उन नतियों के साथ जहां नतिये लेकिन जैसा कि इस बार कि आपकी थीम है बार बार की वेलिउशन्स महेंगे वाले ज्यादा हैं तो उन से कर ये शुरात जो अच्छे नतिये और महेंगे वेलिउशन्स सब्सक्राइब करते हैं और मॉन्सुन के बाद जो अर्बन है वो बहुत स्रांग हो जाएगा लो इंट्रस रेट्स हैं गर्मेंट सब्सक्राइब के उन्होंने बहुत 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 डिटा पॉइंट्स दिये तो और उनका एक्स्पेंशन पुरे का पुरा प्लान पे चल रहा है तो अच्छे रिजल्स पर थोड़े से एक्स्पेंसिव एलुइशन में सर कल मगी तेंड आउट फो मी वास टेक्नोलोजी मगी मिट्कैप टेक्नोलोजी आई थिंग तू नंबर्स विच के मन वर वेरी वेरी सॉलिड एंफसिस और पर्सिस्टेंट पर्सिस्टेंट के एक जिरूरी पॉइंट है कि उनका जो डील विल्स है वो बहुत बहुत स्टॉंग तैस बार पीस टेंपेट करका है से रपर 22 बहुत लेंगा स्टॉक नहीं है पर बहुत सिस्टा स्टॉक भी नहीं है आई थिंग परसिस्टेंस सर यह ड़न फैबूलिसली वेल आई थिंग कि हाईस कोटली ग्रोफ सर 9.2 परसेंट आया इसका 9.2 परसेंट कंपेटू 6 परसेंट बहुत शांदा नमबर से सर माजिन 16 परसेंट के आजपास 35 टैंस पर टेट करते हैं तो बहुत सस्टा स्टॉक नहीं है बट वेरी वेरी गूट इंटमस अच्छे हैं लेकिन बहुत सस्ते नहीं रहें इस टोक लेकिन जो कमजोर रिजल्स है पहले उनके बारे में बताएं पाया कॉन सर नमबर सुभे आए नौब ये कॉन कॉल है तो जाधा क्लारिटी कॉन कॉल में मिलेगा एक ही नमबर ऐसा सबसे ज़लूरी है कि जो टॉप लाइन है वो मिस्ती 4 पर से घ्रोश ग्रोट ऑए गारें नेरिक सेग्मेंट बहुत लीक था उटरा पर सेंट तस पर सेविव एवाइ बिटा भी नीचे था आपको पैट बहुत जालादा कम देखेगा मेरे चालीस-फ़ास पर सेंट कॉर्ट इस पर संटालीस कोड़ तो उसका इंप्रेक्स में तो देखेंगे दूसरा सब और इस जडिटिंग रिजी अब आप देखेंगे इसका सेल्स अगर आप देखेंगे पांच वाटर से बढ़ रहा है दो कॉटर पहले इसका एक सो लगे कोट सेल्स अभी दूसों पीस क्रोट सेल है है इम शप्राइज रॉस्ट माजन और अबटा माजन अब अबटा मारी देखेंगे तो अब रॉटट पहले जब इसका एक्रोंट का सेल्स ता उससमें अठाइस प्रसंड मारी था कम होके दो कॉटर में फंदरा परसंट होगे हैं तो सेल्स बट रहे हैं पर माजिन स्टम हो रहे हैं, नौट बूट साइन, और महिंदरा एकीशी सेथ, I have heard a lot of people talking about irrigation theme and all and all from Mahindra group, but अभी भी इसने a negative EBITDA दिया, जो consistently दे रहा है, nothing has been done by this company since I don't know how many years. सबसे बले डालूगा मैं, उसका नंबस अचा है था, उसमें एक चीज़ बहुत अचीज दी सर, कि उसका सेल्स थोड़ा सा कमजोर था, और COVID में हमें पता था कि कमजोर होगा, कि कार्म अभी पिक अपने कर रहा, बट फिर भी सर, उन्हें वे कॉस्स कंट्रोल बहुत अबर्दस किया, EBITDA margins, highest ever at 35% compared to 28% quarter and quarter, that was, you know, one thing for me. अगर आप इसको ट्रैक कर रहे, तो आपको सो कार्मा सिंस ट्रैक करना पड़े होगे, आगे जाके किस तरीके से होता है. Indian Energy Exchange stock बहुत भाग चुका है, sir, तो numbers were totally flat quarter and quarter, nothing great in terms of numbers, totally in-line थे, बहुत expensive stock है, 50 time per date करता है, but again, everyone wants a platform business, so what can I say, even India Mart, sir, you know, P&L was flat quarter and quarter, but internals अभी भी कमजोर है, sir. अगर आप देखेंगे, तो EBITDA 90 करोड आया, compared to 85 करोड, quarter quarter, इसमें एक number होता है, sir, paid subscribers का, वो quarter quarter decline हुआ, 6000, इस बार, और quarter one में, वो 14,000 नीचे था, so internals weak है, because everyone knows how much expensive this stock is, brokerages में, sir, जैसे मैंने बोला कि कल ICC Securities के numbers उतने अच्छे नहीं आया थे, जितना stock भाग चुका है, उस इस तरीगी से stock ने react किया है, अपकोस यह बहुत असना stock है, compared to other brokerage companies, 14 नीचे करता है, TTM, EPS पे, but numbers were not that increasing, EBITDA 98 करोड, flat quarter quarter, profit 60 करोड वसे 77 करोड, और हाइडल बग के numbers कमजोर थे थोड़े से, compared to what we are seeing in the cement pack, तो, और अपकोस, मोगी, seasonality का impact हो सकता है, payat आपको जादा कमजोर देखेगा, because उसमें depreciation, you know, higher taxes थे इस बार quarter quarter, but otherwise EBITDA 150 करोड के सामने 130 करोड आया, थोड़ा से कमजोर था, but as I said, the cement cycle is very, very strong, so I have put this into in-line, but for me, end-out performance, sir, अगर मैं देखुँँगा, तो, it was clearly by medical technology yesterday. आपके लिए सारे नतीजों का पूरा विश्टेशन, बहुत बहुत शुक्रिया, वरिंदर ये नतीजों का विश्टेशन देने के लिए सोमवार आपसे फिर होगी मुलाकात, आपके लिए डेहर सारा काम है, आज के रिजल्स कलके भी बड़े दिग्गे जल्स, IETC, ICC, ICC जोश खरोष्ट बरपूर और हाइस्ट एनरजी लेवल वाले सिद्दार सेदानी साब से करेंगे आज शुरात for a change, सिद्दार जी सुप्रबाद, बताईज़। सुप्रबाद अनिल जी और सुप्रबाद सभी को, सुबह सुबह में आपने मुझे चांस दिया, तो सुबह की जो आर्ती है, वो मैं आर्ती इंडस्ट्रीस से करूँगा, pick of the day में, आर्ती इंडस्ट्रीस पे खरिदारी की राई है मेरी, कई बार recommend कर चुका हूँ, फिर से लेके आया हूँ, बेंजीन-based specialty chemical का सबसे सस्ता, cheapest company जो producer है, वो है आर्ती इंडस्ट्रीस, बट एफवाई 24, मतलब आने वाले 2-3 सालों में, ये company अपनी revenue आई, डबल का सकती है, इतना बड़ा केपेक्स है, 3500-4000 करोड का केपेक्स, बहुत ही मजबूत company मुझे लगते है, आज करी में अच्छी मजबूत ही रह सकती है, अगर थोड़े से positional तौर पर कहूं, तो निवेश की राई 990 का target है, कभी-कभी तो मुझे लगता है सिधार जी के आर्ती नाम से आपका कुछ ने कुछ खास लगाओ रिष्टा नाता ऐसा कुछ है, अगर officially आप कुछ बताना सिधार जी ने आपको साफ-साफ कह दिया, officially कोई नाता नहीं, unofficially जिसको पूछना है, अलग से सिधार जी से मिलके पूछ ले, ये चीज के लिए कर दी, चलिए, थेंक यू, हम समझ गें सिधार जी, थेंक यू, वेरी बच, आईए, बंदल जी, बताएं सर आपका pick of the day, सुपरपात अने जी, सुपरपात इपांचू, तो अने जी मेरा pick of the day है, TCS, TCS में खरिदारी की राये है, 3180, 3180 का स्टॉप्रोस लगाना है, 3300 के टार्गेट देखने को मिल सकते हैं, बट ये इसमें एक दो-तिन दिन का नजरिया बना के खरिदारी की राये होगी, TCS के अ जरूत नहीं है, या वाकई में चार्ट में मजबूत आया है, कुछ अधा, तीन ही स्टॉक मजबूत लग रहे हैं, पहला है भारती एटेल, दूसरा है L&T, तिसरा है TCS, तो भारती एटेल, और L&T तो कल रिक्मेंट कर चुके हैं, TCS भजिया था, उसको pick of the day में ले लिया अने जी, चलिया बढ़िया, 3300 के टार्केट के लिए TCS को खरी दें, एक दो दिनों के लिया आज से ये राह है, बंसल जी कि बस TCS की जरूत भी है, क्यों कि निफ्टी को ऊपर रखना है, मजबूत तो TCS की तो जरूत पड़ेगी है, कुनाल जी आप क्या खरी देंगे, ग दमदार है, ये स्टॉक मुझे लगता है, इवेंचुली 400 रुपे तक जाएगा, एक विशाल का है, राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना है, लेकिन एकदम शॉर्ट टम के हिसाब से 240 रुपे पर स्टॉप लॉस रख करके बाई करें, मुझे लगता है कि 265 रुपे तक के लेवल से आपको जल्द आते हुए दिखेंगे, तो खरिदारी के राये है रेर इंडिस्ट्री को, मौनसून से कुछ लेना देना तो नहीं ना इसका, हां कुनाल जी, यहां तो मौनसून थोड़ा फीका चल रहा है, और आप लोगों के यहां जरूरत से ज्यादा टिवर है तो अनिल जी मौनसून से इसका कोई लेना देना नहीं, नाम ही है बस अनिल जी रेन, चलिए बढ़िया, नाम ही है और माहूल है, बाकि रेन इंडिस्ट्री आपको CPC यह बनाने का प्रोड़क बनाने का कारोबार करने वाली कमसी, सचिन जी सूपरबाद, बताएं सर आपक है कि पिक ओफ दवीक हो सकता है, तो जिस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है, काफी वीक नोट पे चल रहा था इस पर्टिकलर एक्सपाइरी में, बट हाल फिलाल में पिछले 7-8 दिनों का अगर डेटा देके तो वहाँ पर मुझे लग रहा है कुछ आप्टिमिसम बन रहा है जिस तरीके से इसने एक रिबाउंड ले अपने 200-day exponential moving average में परसों के सत्र में, मुझे लग रहा है वो काफी commendable था और उसी ने nifty को संभाल लिया था, stock का नाम है Reliance Industries, मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से weekly charge पे एक bullish हरामी formation है, उसका confirmation आज के सत्र में हो जाना चाहिए, 200-day exponential moving average से इसने एक rebound dia plus इसका daily RSI अगर देखे तो वो काफी अच्छी तरह एक bullish divergence दिखा रहा था और 50 के उपर इसने आज कल के सत्र में closing दी है, जल्दी इस पर्टिक्लर stock में एक अच्छा momentum बन सकता है, इंटाडी के लिया से मुझे लग रहा है 2160 के आसपास के swing बन सकते है, ब इसने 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 करना है और खरीदारी करनी है, रिलाइंज तो दो लोगों की जिम्मेदारी हो गई एक तो बंसल जी और दूसरे सचिन जी, एक TCS को बढ़ाएंगे, दूसरे रिलाइंज को बढ़ाएंगे आप दोनों के दम पर फिर मैं आसानी से कह सकता हूं कि 69 का आसपास कल का क्लोजिंग है, स्टॉक के अंदर बाई बनता है, कोई भी डिप आता है नौसो पैसर तक तो लोड लेवल्स पर खरदारी करें, स्टॉक के अंदर उपर में जो इमीजी टागेट देखनी को मिल सकते हैं, वो है 990 और 1000, यानि आने वाले दिनों में स्टॉ फोर डिजिट्स में देखनी को मिल सकता है, गोद्रिट सीपी बे खरदारी करें, 950 का स्टॉप लोड लगाए, 990 से 1000 उपे के टागेट के लिए ओके बंसल जी कुछ कहना चाते थे, बंसल जी बोलिए अनिल जी आपने अभी बोला ना कि TCS वडाने की जिम्मारी मेरी है, तो अनिल जी वह जिम्मारी मेने साइड्ले कर दी है, मेरी पहली जिम्मारी है, सिदार जी की ART industries वाली mystery अनिल जी सॉर्व करना, तो पहले अनिल जी वह सॉर्व करूँगा, उसके बाद अनिल जी TCS को चलिए यह वीकेंड वाला काम है जिस पर आपको फोकस करना है वीक डेज में मार्केट पर फोकस करें इधर उधर दाइम आए ध्यान बठका है ना बंसल जी चलिए बढ़ते आगे